नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान में के बारे में। इसमें हम लोग इतिहास टॉपिक लिए हुए हैं अभी, और इतिहास में लास्ट क्लास में हम लोगों ने बात की थी विश्व इतिहास के जो प्रमुख युद्ध हुए उनके बारे में हम लोगों ने जाना था। आज बात करेंगे विश्व के इतिहास के कुछ प्रमुख तथ्य देखेंगे। याद रखिए, हम लोग भारत का इतिहास पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं और विश्व के इतिहास पर हम लोग बात कर रहे हैं। इसी तरह से आपके सभी सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे लूसेंट की तरह, ठीक है, पूरा। तो ये सभी आपकी क्लासें सामान्य ज्ञान के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में डली हुई हैं। इतिहास, हिस्ट्री शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हेरोडोटस, फादर और फादर ऑफ हिस्ट्री, इतिहास के जनक ने किया था। तो याद रखना है, इतिहास शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? हेरोडोटस ने। और हिस्ट्री का पिता यानी कि इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को। यहाँ आपके दो क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक। अगर आपसे किसी भी तरह के क्वेश्चंस पूछता है तो आप इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाएंगे। हिस्ट्री शब्द से उनका अभिप्राय खोज और अनुसंधान था। इतिहास का अर्थ होता है निश्चित रूप से ऐसा हुआ। इतिहास का अर्थ क्या होता है? निश्चित रूप से ऐसा हुआ। इसका विषय व्यक्ति जीवन नहीं किंतु समाज का जीवन है। मिस्र की प्राचीन सभ्यता नील नदी की घाटी में विकसित हुई थी। अगर आपसे पूछे मिस्र की प्राचीन सभ्यता किस नदी घाटी पर विकसित हुई थी, तो नील नदी घाटी की। मिस्र के लोगों ने सर्वप्रथम खेती का आविष्कार कर लिया था। मिस्र के लोगों ने सर्वप्रथम खेती का आविष्कार कर लिया था। मिस्र में लगभग पाँच हजार ईसा पूर्व से सामाजिक जीवन संगठित होने लगा था। लगभग चौंतीस सौ ईसा पूर्व में प्रथम राजवंश की स्थापना मिस्र में हुई थी। चौंतीस सौ ईसा पूर्व में प्रथम राजवंश की स्थापना आपकी मिस्र में हुई थी। लगातार बसा हुआ विश्व का सबसे पुराना शहर है आपका दमिश्क। सौर पंचांग मिस्र देश की देन है। जो आपका सौर पंचांग है ये आपकी मिस्र देश की देन है। मिस्र के विशाल पिरामिड का निर्माण सम्राट खुफू द्वारा गीजा में करवाया गया।
मिस्र के राजा को फराओ या फिर फेरो कहा जाता था। मिस्र के किसान को फिल्लाह कहा जाता था। विश्व सभ्यता में अपवाह तंत्र का निर्माण सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने किया था। सैंधववासियों की मुख्य सवारी बैलगाड़ी थी। सैंधववासियों की मुख्य सवारी क्या थी? बैलगाड़ी। सर्वप्रथम विश्व में विधि संहिता बनाने वाला कौन था? हम्मुराबी। प्राचीन मिस्र में राज्य का उत्तराधिकारी राजा की पुत्री होती थी। प्राचीन मिस्र में राज्य का उत्तराधिकारी राजा की पुत्री होती थी। चीन की सभ्यता को पीली नदी घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। जो चीन की सभ्यता है उसे पीली नदी घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। सर्वप्रथम चीन ने पतंग उड़ाने की कला विकसित की। पतंग उड़ाने की कला सबसे पहले कहाँ विकसित हुई थी? चीन में। सर्वप्रथम रेशम उद्योग आपका चीन से शुरू हुआ। रेशम उद्योग कहाँ से शुरू हुआ? चीन से। कुछ आपके विश्व साहित्य हैं, इन्हें भी देख लेते हैं। Divine Comedy Dante, Decameron a Boccaccio, In Praise of Folly Erasmus, Greek Testament Erasmus, the Prince the Prince Machiavelli से संबंधित है। ठीक है। कुतुब नुमा का आविष्कार चीन देश में किया। कुतुब नुमा का आविष्कार किसने किया? चीन देश ने। सर्वप्रथम परीक्षा के आधार पर सेवा में भर्ती करने का श्रेय किसे जाता है? चीन को। सर्वप्रथम परीक्षा परीक्षा के आधार पर सेवा में भर्ती करने का श्रेय किसे जाता है? चीन को। चीन में सिविल सेवा की परीक्षा सर्वप्रथम छः ईस्वी में शुरू हुई थी। चीन में सिविल सेवा की परीक्षा सर्वप्रथम सिक्स यानी कि छः ईस्वी में शुरू हुई थी। विश्व में सर्वप्रथम सिक्का और कागजी मुद्रा का प्रचलन आपका चीन में ही हुआ था। मेसोपोटामिया की सभ्यता दजला और फरात नदी घाटी में विकसित हुई। मेसोपोटामिया की सभ्यता दजला और फरात नदी घाटी में विकसित हुई।
मेसोपोटामिया का नया नाम क्या है? इराक। इराक को पहले क्या बोला जाता था? मेसोपोटामिया। जिगुरत मेसोपोटामिया के देव मंदिर को कहते थे। सर्वप्रथम सीसा का प्रयोग मेसोपोटामिया में हुआ। सर्वप्रथम सीसा का प्रयोग कहाँ हुआ था? मेसोपोटामिया में। ईसाई धर्म के प्रवर्तक ईसा मसीह थे। ईसाई धर्म के प्रवर्तक कौन थे? ईसा मसीह। भारत में पहला ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस पहली शताब्दी के आरंभ में आया था। भारत में सबसे पहले ईसाई धर्म का प्रचारक कौन था? सेंट थॉमस। कब आया? पहली शताब्दी के आरंभ में। ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ बाइबल है। ईसाई धर्म का विकास यहूदी धर्म से हुआ है। ईसाई धर्म के दो रोमन कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट संप्रदाय हुए थे। आगे चलते हैं। ईसा मसीह का जन्म फिलिस्तीन के गलीली प्रांत के नाजिरत नामक स्थान पर हुआ था। ईसा मसीह की माता मैरी, पिता जोसेफ थे। ईसा मसीह की माता का क्या नाम था? मैरी, पिता जोसेफ। ईसाई धर्म का सर्वाधिक पवित्र प्रतीक क्या है? क्रॉस। इस तरह की आपकी वन डे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पूछ लेगा कि ईसाई धर्म का सर्वाधिक पवित्र प्रतीक क्या है? क्रॉस। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन है? हजरत मोहम्मद। हजरत मोहम्मद का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। हजरत मोहम्मद का जन्म 570 ईस्वी में कहाँ हुआ था? मक्का में। इनके बचपन का नाम था अमीन। इनके बचपन का नाम क्या था? अमीन। हजरत मोहम्मद को 610 ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान प्राप्त हुआ था। मक्का सऊदी अरब में है। मक्का मुसलमानों के लिए एक तीर्थ यात्रा, तीर्थ स्थान है, पवित्र। तो ये मक्का कहाँ है? सऊदी, सऊदी अरब में। शिया मुसलमानों को का पवित्र नगर करबला इराक में स्थित है। 24 सितंबर 622 को हजरत मोहम्मद के मक्का से मदीना की यात्रा को हिजरी संवत या मुस्लिम संवत के नाम से जाना जाता है। जब हजरत मोहम्मद ने मक्का से मदीना की यात्रा की 24 सितंबर 622 को, तो इसे हिजरी संवत या फिर मुस्लिम संवत के नाम से जाना जाता है।
पैगंबर की मृत्यु आपकी 8 जून 632 ईस्वी को हुई। इन्हें मदीना में दफनाया गया। इन्हें कहाँ दफनाया गया? मदीना में। पैगंबर के उत्तराधिकारी को खलीफा कहा जाता है। जो पैगंबर थे उनके उत्तराधिकारी को क्या कहते हैं? खलीफा। मुस्लिम जगत में खलीफा शब्द का पद आपका 1924 ईस्वी तक तुर्की में बना रहा, उसके बाद खत्म हो गया। पैगंबर की शिक्षाओं का संग्रह कुरान ग्रंथ में है। वो आपको पता होगा मुसलमानों में कुरान एक पवन पवित्र ग्रंथ है मुसलमानों का। अरब के मूल निवासी बद्दू प्रजाति से थे। मोहम्मद पैगंबर के जन्मदिन पर ईद ए मिलाद उन नबी पर्व मनाया जाता है। जैन अवेस्ता पारसी की पवित्र पुस्तक है। बाद की रचनाएं अवेस्ता कहलाती हैं। जैन अवेस्ता किसकी पवित्र पुस्तक है? पारसी धर्म की। अपेस्थन रचनाओं के अनुवाद को जंद के नाम से जाना जाता है। यूरोपीय पुनर्जागरण इटली से शुरू हुआ था। यूरोपीय पुनर्जागरण आपका कहाँ से शुरू हुआ था? इटली से। इटली का फिलो फ्लोरेंस नगर पुनर्जागरण का केंद्र था। पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण तार्किकवाद एवं मानववाद था। मोनालिसा लियोनार्डो दा विंची चित्रकार की कृति है। पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ आंदोलन है। पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ क्या है? आंदोलन। आगे चलते हैं हम लोग। कॉपरनिकस क्रांति द्वारा पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यह सिद्ध हुआ। कॉपर कॉपरनिकस क्रांति के द्वारा क्या सिद्ध हुआ? कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। अमेरिकी नेता मार्टिन लूथर किंग ने अमेरिकी निग्रो के लिए पूर्ण नागरिक अधिकार प्राप्त करने हेतु अहिंसात्मक आंदोलन का नेतृत्व किया। अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियन कहा जाता था। अमेरिका के जो मूल निवासी हैं इन्हें क्या कहा जाता था? Red Indian. अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के समय ब्रिटिश सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस था। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के समय ब्रिटिश सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस था।
अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य नेता जॉर्ज वॉशिंगटन था। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य नेता जॉर्ज वॉशिंगटन था। अमेरिका ने जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की। अमेरिका ने जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की। जॉर्ज वॉशिंगटन अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति बने। जो जॉर्ज वॉशिंगटन थे, ये अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे। अमेरिका ने दास व्यापार पर 1808 में, अमेरिका ने दास व्यापार पर 1808 में प्रतिबंध लगाया। 1808 तक आपका दास व्यापार अमेरिका में चलता रहा। पूर्ण रूप से दास प्रथा का उन्मूलन अब्राहम लिंकन ने अठारह में किया था। अमेरिकी राष्ट्रपति के निवास स्थान को व्हाइट हाउस कहते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जहाँ निवास करता है उसे क्या कहते हैं? व्हाइट व्हाइट हाउस। अमेरिकी संघ का पचासवां राज्य बनाने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका ने अलास्का को रूस से खरीदा था। तो कितने राज्य हैं अभी? पचास राज्य हैं अमेरिका में, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका में राष्ट्रपति का चुनाव सामान्य वयस्क मताधिकार द्वारा होता है। राष्ट्रपति को कौन चुनता है? जिस तरह हमारे यहाँ एक विधायक या संसद को डायरेक्ट जनता चुनती है, उसी तरह वहाँ के राष्ट्रपति को चुनती है। लेकिन हमारे यहाँ का राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। रॉबेस पियर नामक फ्रांसीसी वकील राजनीतिक ने आतंक के शासनकाल में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। फ्रांस की राज्य क्रांति लुई सोलहवें के शासन काल में सत्रह सौ नवासी में हुई थी। फ्रांसीसी क्रांति का नारा समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व था। जो फ्रांसीसी क्रांति थी इसका नारा क्या था? समानता, स्वतंत्रता एवं बंधुत्व। फ्रांसीसी क्रांति में वाल्टेयर, रूसो और मॉन्टेस्क्यू जैसे दार्शनिकों का योगदान था। सोशल कॉन्टैक्ट रूसो की रचना है। सोशल कॉन्टैक्ट किसकी रचना है? रूसो की। नेपोलियन का जन्म 15 अगस्त 1760 को कोर्सिका द्वीप के आगासियो नामक नगर में कार्लो बोनापार्ट के घर में हुआ था। नेपोलियन का जन्म कहाँ हुआ था? कोर्सिका द्वीप, आगासियो नामक नगर पर। कब हुआ? 15 अगस्त 1760 को। नेपोलियन 1804 ईस्वी में फ्रांस का सम्राट बना। नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना? 1804 में।
सर्वप्रथम राष्ट्रवाद फ्रांस में विकसित हुआ नेपोलियन बोनापार्ट द्वारा। सर्वप्रथम राष्ट्रवाद आपका कहाँ विकसित हुआ? फ्रांस में। आधुनिक फ्रांस का निर्माता नेपोलियन बोनापार्ट को कहा जाता है। किसे माना जाता है? आधुनिक फ्रांस का निर्माता नेपोलियन बोनापार्ट को। वाटर वाटरलू का युद्ध नेपोलियन और मित्र राष्ट्रों के बीच जून 1815 में हुआ था। अब आपका क्वेश्चन किस तरह से पूछेगा? वाटरलू का युद्ध किन किन के बीच हुआ और कब हुआ? ये दो तरह से आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो वाटरलू का युद्ध आपका नेपोलियन और मित्र राष्ट्रों के बीच हुआ, कब हुआ? जून 1815 में। नेपोलियन को कैद कर सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया गया था। ये सबसे ज़्यादा पूछा गया है कई बार। नेपोलियन को कैद करके कहाँ भेज दिया गया था? सेंट हेलेना द्वीप पर। नेपोलियन के पतन का कारण रूस पर आक्रमण करना था। इटली इटली जन, राष्ट्र का जन्म 1860 में माना जाता है। इटली का एकीकरण काउंट काबूर ने किया। लाल कुर्ती नामक सेना का संगठन गरीबाल्डी ने किया था। लाल कुर्ती का कुर्ती नामक सेना का गठन किसने किया था? गैरीबाल्डी ने। प्रसा के शासक विलियम प्रथम का प्रधानमंत्री बिस्मार्क था। कौन था? बिस्मार्क था। जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया था। जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया था। इटली का एकीकरण काउंट कावूर ने किया था। जर्मनी का एकीकरण सेडान के युद्ध के बाद संभव हुआ। जर्मनी का एकीकरण सेडान के युद्ध के बाद संभव हुआ आपका। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कार्ल मार्क्स को था। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक किसे माना जाता है? कार्ल मार्क्स को। कार्ल मार्क्स जमीन जर्मनी का निवासी था। कहाँ का? जर्मनी का। दुनिया के मजदूर एक हो जाओ का नारा किसने दिया था? कार्ल मार्क्स ने। दुनिया के मजदूर एक हो जाओ किसने नारा दिया? Karl Marx. रूस के शासक को जार कहा जाता था। रूस का जो शासक होता था उसे क्या कहते थे? जार्ज, जार। रूस का अंतिम जार हुआ निकोलस द्वितीय। लाल सेना का गठन ट्रॉट्स्की ने किया। बोल्शेविक दल का नेता लेनिन था।
रूस में रूस में नई आर्थिक नीति लेनिन ने 1921 में लागू की। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को कहा जाता है। मदर मैक्सिम गोर्की की रचना है। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक माना जाता है। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक माना जाता है। लॉक ने जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार को मानव का प्राकृतिक अधिकार माना है। आगे चलते हैं हम लोग। उसने तर्क दिया कि मनुष्य नहीं इन्हीं अधिकारों की रक्षा के लिए नागरिक समाज या फिर राज्य का निर्माण करता है। उसने तर्क दिया कि मनुष्य इन्हीं अधिकारों की रक्षा के लिए नागरिक समाज या फिर राज्य का निर्माण करता है। सर्वप्रथम आपकी औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में हुई। सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति आपकी कहाँ हुई? इंग्लैंड में। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति रक्तविहीन रक्तहीन क्रांति अठारह सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में जेम्स द्वितीय के समय हुई थी। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति रक्तहीन क्रांति सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में जेम्स द्वितीय के समय हुई थी। सप्तवर्षीय युद्ध इंग्लैंड और फ्रांस के बीच लड़ा गया था, इसे याद रखिए अच्छे से। सप्तवर्षीय युद्ध किस किस के बीच हुआ? इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। वांडीवास की लड़ाई में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पूरी तरह परास्त कर दिया था। इस युद्ध में, वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजी सेना को आयरकूट ने तथा फ्रांसीसी सेना को लाली ने नेतृत्व प्रदान किया था। गुलाबों का युद्ध इंग्लैंड में हुआ था। गुलाबों का युद्ध कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में। मैग्ना कार्टा सर्वसाधारण के अधिकारों का घोषणापत्र था। प्रथम विश्व युद्ध आपका 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध आपका 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण सराजेवो हत्याकांड था। सराजेवो हत्याकांड याद रखना। पहले शुरू में इसे प्रथम युद्ध विश्व युद्ध नहीं कहा जाता था, क्योंकि इस दूसरा विश्व युद्ध तब तक हुआ ही नहीं था। जैसे आप लोग मान लीजिए चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ, चंद्रगुप्त पहला हुआ, तो नाम पहले थोड़ी रख दिया हुआ कि चंद्रगुप्त फर्स्ट हो गया, ये चंद्रगुप्त सेकंड हो गया, पता थोड़ी था कि आगे दूसरा होगा, तो पहले इसे महायुद्ध के नाम से जाना जाता था। लेकिन जैसे ही आपका दूसरा युद्ध हुआ तो इसे फर्स्ट नाम दे दिया, फर्स्ट युद्ध, और सेकंड वाले को सेकंड।
प्रथम युद्ध में, प्रथम विश्व युद्ध में सैंतीस देशों ने भाग लिया था। कितने? Thirty seven. प्रथम विश्व युद्ध में रूस, फ्रांस, ब्रिटेन एक दल थे और जर्मनी आपका दूसरी तरफ। अगस्त 1914 में जापान ब्रिटेन की ओर से और कुछ समय बाद टर्की जर्मनी की ओर से युद्ध में शामिल हुए। धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व जर्मनी ने किया था। जो धुरी राष्ट्र थे इनका नेतृत्व कौन कर रहा था? जर्मनी। प्रथम विश्व युद्ध आपका 11 नवंबर 1918 को समाप्त हुआ। पेरिस शांति सम्मेलन, पेरिस शांति सम्मेलन आपका कब हुआ? 18 जून 1919 को। प्रथम विश्व युद्ध में सर्वाधिक हानि जर्मनी को हुई थी। किसे? जर्मनी को। प्रथम विश्व युद्ध के बाद राष्ट्र संघ नामक 1924 अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना हुई। चीन की क्रांति आपकी 1911 में हुई। चीन की क्रांति आपकी 1911 में हुई। चीनी क्रांति का नेता कौन था? सन यात सेन। चीन में बॉक्सर आंदोलन का नेता चे हेंग तिंग था। चीन में बॉक्सर आंदोलन का नेता था चे हेंग तिंग। चीनी साम्यवादी, चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष माओ त्से तुंग था। आगे बात करते हैं एशिया का मरीज। एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? चीन को, याद रखना। यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? तुर्की को। एशिया का मरीज चीन को और यूरोप का मरीज तुर्की को। आधुनिक तुर्की का निर्माता मुस्तफ़ा कमाल पाशा को माना जाता है। तुर्की आपका 23 अक्टूबर 1923 को गणतंत्र बना। तुर्की गणतंत्र का प्रथम राष्ट्रपति मुस्तफ़ा कमाल पाशा बना। तुर्की 1924 ईस्वी में धर्मनिरपेक्ष राज्य बना। फासिज्म का उदय इटली में हुआ था। फासिज्म का उदय इटली में हुआ था। इटली के चिंतकों कैंट, फिस्ते, फिस्टे, हेगेल, रोजनबर्ग ने फासिज्म को प्रभावित किया था। फासिज्म, फासिज्म का जन्मदाता किसे मानते हैं? मुसोलिनी। फांसीवाद के स्वयंसेवक काली कमीज वाली पोशाक पहनते थे। नाजीवाद का उदय कहाँ हुआ? जर्मनी में। फासिज्म का उदय इटली में हुआ, नाजीवाद का उदय जर्मनी में हुआ। एडोल्फ हिटलर के लिए सामी विरोधी नीति का अर्थ यहूदी विरोधी नीति था।
नाजीवाद का जनक किसे मानते हैं? हिटलर को। नाजीवाद का जनक हिटलर को मानते हैं। फासिज्म का जन्म, जन्मदाता किसे मानते थे? मुसोलिनी को। नाजीवाद का जनक हिटलर। हिटलर ने नाजी दल की स्थापना 1920 में की थी। हिटलर ने नाजी दल की स्थापना कब की? 1920 को। हिटलर आपका 30 जनवरी 1933 को जर्मनी का प्रधानमंत्री या फिर चांसलर बना। मेन कैंप हिटलर की आत्मकथा है। मेन कैंप किसकी आत्मकथा है? हिटलर की। एक राष्ट्र एक नेता का नारा हिटलर ने दिया था। एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया? हिटलर ने। हिटलर हिटलर ने 29 अप्रैल 1945 को आत्महत्या की थी। हिटलर ने कब आत्महत्या की? 29 अप्रैल 1945 को। एशिया का देश, एशिया का देश जापान साम्राज्यवादी था। जापान ने पहला आक्रमण चीन के विरुद्ध किया था। जापान ने पहला आक्रमण चीन के विरुद्ध किया था। अमेरिका ने जापान पर परमाणुओं, परमाणु बम का प्रयोग 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा, 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर किया था। द्वितीय विश्व युद्ध आपका 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को शुरू हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध आपका 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को शुरू हुआ। दूसरी, द्वितीय विश्व युद्ध का अंत कब हुआ? 2 सितंबर 1945 को। द्वितीय विश्व युद्ध में इकसठ देशों ने भाग लिया था। पहले युद्ध में, प्रथम विश्व युद्ध में सैंतीस देशों ने, लेकिन आपके द्वितीय विश्व युद्ध में इकसठ देशों ने भाग लिया। द्वितीय विश्व युद्ध के समय डी दिवस, डी डे वह दिन था जब मित्र सेनाएँ नॉर्मंडी में उतरी थी। आगे चलते हैं। अमेरिकी नौसेना, अमेरिकी नौसेना और वायुसेना बेस पर्ल हार्बर पर जापान के द्वारा आक्रमण किया गया। पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक माना जाता है। पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक माना जाता है। पेट्रोक इटली का निवासी था। कहाँ का? इटली का। इटालियन गद्य का जनक, इटालियन गद्य का जनक कहानीकार बोकेसियो, बोकेसियो को माना जाता है। ये कब से कब तक रहे? तेरह सौ तेरह से तेरह सौ पचहत्तर तक इनका जीवन काल रहा। कहानीकार बोकेसियो की प्रसिद्ध पुस्तक डेकामेरोन है।
आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली को माना जाता है। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली को माना जाता है। इसका जीवन काल कितना रहा? चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ सड़सठ तक। मैकियावेली की पुस्तक, प्रसिद्ध पुस्तक कौन थी? The Prince, जो राज्य का एक नवीन चित्र प्रस्तुत करती है। आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक मैकियावेली को कहा जाता है। पुनर्जागरण की भावना की पूर्ण अभिव्यक्ति इटली के तीन कलाकारों की कृतियों में मिलती है हमें। एक कलाकार कौन कौन थे? लियोनार्डो दा विंची, माइकल एंजेलो और राफेल। इटली के जियोटो को चित्रकला का जन्मदाता माना जाता है। इटली के जियोटो को चित्रकला का जन्मदाता माना जाता है। लियोनार्डो विंसी दा विंची एक बहुमुखी प्रतिभा संपन्न व्यक्ति था। वह चित्रकार, मूर्तिकार, इंजीनियरिंग, वैज्ञानिक, दार्शनिक, कवि और गायक था। देखिए एक व्यक्ति में कितनी प्रतिभाएं हैं कि वो चित्रकार है, मूर्तिकार है, इंजीनियर है, वैज्ञानिक है, दार्शनिक है, कवि है और गायक भी है। Leonardo da Vinci the last supper और मोनालिसा नामक अमर चित्रों के रचयिता होने के कारण प्रसिद्ध रहे। माइकल एंजेलो भी एक अद्भुत मूर्तिकार एवं चित्रकार थे। The last judgement एवं the fall of man Michelangelo की कृतियां हैं। The last judgement, the fall of man Michael Angelo Angelo की कृतियां हैं। सिस्तान के गिरजाघर की छत में माइकल एंजेलो के द्वारा ही चित्र बनाए गए हैं। राफेल राफेल भी इटली का एक चित्रकार था जिसकी सर्वश्रेष्ठ कृति जीसस क्राइस्ट थी, माता मैडोना का चित्र है। राफेल की राफेल जो था आपका एक इटली का चित्रकार था जिसकी सर्वश्रेष्ठ कृति थी जीसस क्राइस्ट की माता मैडोना का चित्र। आगे चलते हैं पुनर्जागरण का काल में। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियाटो को माना जाता है। पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार इंग्लैंड का फ्रांसिस बेकन था। हॉलैंड के इरा इरास्मस ने अपनी पुस्तक the praise of Holi में व्यंग्यात्मक ढंग से पादरियों के अनैतिक जीवन एवं ईसाई धर्म की कुरीतियों पर प्रहार किया। इंग्लैंड के लेखक थॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटोपिया में आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया।
इंग्लैंड के लेखक थॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटोपिया में आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत आपकी इंग्लैंड में हुई थी। जॉन विक्लिफ, जॉन विक विकलिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है। इसके अनुयायी लोलोर्डस कहलाते थे। अमेरिका की खोज क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी चौदह सौ बानवे में। ठीक है, क्रिस्टोफर कोलंबस चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छः इसका जीवन काल रहा। यह एक इटली का नाविक था। उसने स्पेन के राजा एवं रानी से जहाज मांगा तथा चौदह सौ बानवे में उसने अमेरिका, बहामास, क्यूबा तथा वेस्टइंडीज जाने के मार्ग को खोजा। चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वह दक्षिण अमेरिका पहुंचा तथा पंद्रह सौ तीन में मध्य अमेरिका पहुंचा। अमेरिगो विस्पुसी विस्पूसी इटली के नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा। प्रशांत महासागर का नामकरण स्पेन निवासी मैगलन ने किया था। प्रशांत महासागर का नामकरण स्पेन निवासी मैगलन ने किया था। समुद्री मार्ग से समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? मैगलन। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम अमेरिका अमेरिका में हुई थी। इसे ही आधुनिक गणतंत्र की जननी कहा जाता है अमेरिका को। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना सर्वप्रथम आपकी अमेरिका में ही हुई थी। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अमेरिका वासियों का नारा था, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। जब अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था तो उस दौरान अमेरिका वासियों का नारा क्या था? प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। आगे चलते हैं हम लोग। अमेरिकी आज़ादी का घोषणा पत्र थॉमस जेफरसन द्वारा तैयार किया गया था। उसने उपनिवेशों के लोगों को की कठिनाइयों और आवश्यकताओं का ध्यान में रख आवश्यकताओं का ध्यान रखकर नहीं, अपितु मनुष्य के प्राकृतिक अधिकारों के दार्शनिक सिद्धांत को ध्यान में रखकर यह घोषणा पत्र तैयार किया था। इस घोषणा पत्र के तीन भाग थे, प्राकृतिक, नैसर्गिक अधिकार सिद्धांत और सरकार का उद्देश्य ब्रिटिश राजा के खिलाफ शिकायतों की एक सूची और इंग्लैंड से स्वतंत्रता का घोषणा पत्र। प्राकृतिक नैसर्गिक अधिकार सिद्धांत का प्रतिपादन लॉक के द्वारा किया गया था। छाया मंत्रिमंडल की रीति ग्रेट ब्रिटेन से शुरू हुई थी। छाया मंत्रिमंडल की रीति ग्रेट ब्रिटेन से शुरू हुई थी आपकी।
थॉमस हॉब्स ने सामाजिक संविदा के सिद्धांत को राजनीतिक विचारधारा का आधार बनाया। लॉक ने अपने सामाजिक संविदा के सिद्धांत से जनप्रतिनिधित्व पर आधारित संसदीय शासन प्रणाली का समर्थन किया। रूसो ने सामाजिक संविदा के सिद्धांत का सहारा लेते हुए बताया कि राज्य शक्ति जनता की समान इच्छा पर आधारित होनी चाहिए। इस प्रकार हॉब्स, लॉक, रूसो तीनों ने सामाजिक संविदा सिद्धांत का समर्थन किया था। संसार में सर्वप्रथम लिखित संविधान संयुक्त राज्य अमेरिका में सत्रह सौ नवासी में लागू हुआ। ये भी आपका क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। लिखित संविधान की शुरुआत कहाँ हुई? संयुक्त राज्य अमेरिका में। कब? सत्रह सौ नवासी में। सत्रह सौ इक्यासी में औपनिवेशी सेना के सम्मुख आत्मसमर्पण करने वाला ब्रिटेन का सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस था। लॉर्ड कॉर्नवालिस था। अमेरिका विश्व का पहला देश था जिसने मनुष्य की समानता, उसके मौलिक अधिकारों की घोषणा की थी। मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है, यह कथन किसका था? लुई चौदहवां का। वर्साय के शीश महल का निर्माण लुई चौदहवें लुई चौदहवां ने करवाया था। वर्साय को फ्रांस की राजधानी लुई चौदहवें द्वारा बनवाया गया था, बनाया था। लुई सोलहवां लुई सोलहवां आपका सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांस की गद्दी पर बैठा। लुई सोलहवें की पत्नी मैरी एंटोनेट ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। लुई सोलहवां को देशद्रोह के अपराध में फांसी दी गई थी। टेले एक प्रकार का भूमि कर था। टेले एक प्रकार का भूमि कर था। फ्रांसीसी क्रांति में वाल्टेयर, मॉन्टेस्क्यू एवं रूसो ने सर्वाधिक योगदान दिया था। वाल्टेयर चर्च का विरोधी था। जो वाल्टेयर था ये आपका चर्च का विरोधी था। रूसो फ्रांस में प्रजातंत्रात्मक शासन पद्धति का समर्थक था। सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, यह किसकी उक्ति है? किसने कहा था? सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, ये कथन था आपका वाल्टेयर का।
Letters on English, letters on English Voltaire की रचना थी। कानून की आत्मा की रचना मॉन्टेस्क्यू ने की थी। कानून की आत्मा किसकी रचना है? मॉन्टेस्क्यू की। फ्रांस के इतिहास की मुख्य घटनाओं में एक फ्रांस की क्रांति उन सत्रह सौ नवासी में है, जिसमें जिसने कहा जिसने वहाँ के राजा लुई तथा मैरी एंटोआनेत को फांसी दे दी गई थी। समानता, स्वतंत्रता और भ्रातृत्व का नारा दिया गया था। फ्रांसीसी क्रांति ने रूसो की शिक्षाओं से प्रेरणा प्राप्त की थी। रूसो ने आह्वान किया किया था कि प्रकृति को वापस लाओ। मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है लेकिन सर्वत्र जंजीरों में जगड़ जकड़ा रहता है। नामक कथन किसने दिया था? जैन जैक्स रूसो का था। स्टेटस जनरल के अधिवेशन की शुरुआत पाँच मई सत्रह सौ नवासी में हुई थी। मापतौल की दशमलव प्रणाली आपकी फ्रांस की देन है। जो मापतौल की दशमलव प्रणाली है ये आपकी फ्रांस की देन है। सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक हर्डर को कहा जाता है। जर्मनी की आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। जर्मनी राष्ट्र सभा को डाइट के नाम से जाना जाता है। यह फ्रैंकफर्ट में होती है। कहाँ होती है? फ्रैंकफर्ट में। आगे चलते हैं हम लोग। अठारह सौ पंद्रह ईस्वी से अठारह सौ पचास के बीच जर्मन साम्राज्य पर ऑस्ट्रिया का आधिपत्य था। ऑस्ट्रिया का चांसलर कौन था? मेटरनिक। एकीकृत जर्मन राष्ट्र के निर्माण में राके, बॉमर और लसर इत्यादि दार्शनिकों ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। फ्रैंकफर्ट संविधान सभा का गठन मई 1848 में किया गया था। विलियम प्रथम के शासनकाल में प्रशा का रक्षा मंत्री वान रून एवं प्रशा का सेनापति वान माल्टे था। तेईस सितंबर सत्रह तेईस सितंबर अठारह सौ बासठ को बिस्मार्क प्रशा का चांसलर बना। बिस्मार्क का जन्म एक अप्रैल 1815 को बेडनबर्ग में हुआ था। विलियम प्रथम ने बिस्मार्क को बाजीगर कहा था। विलियम प्रथम ने बिस्मार्क बिस्मार्क को बाजीगर कहा था। सराजेवो के युद्ध आपका अठारह सौ छियासठ में ऑस्ट्रेलिया ने पिसा के आगे आत्मसमर्पण कर दिया था इस युद्ध में। तेईस अगस्त अठारह सौ छियासठ को प्राग संधि के तहत ऑस्ट्रिया जर्मनी संघ में शामिल हुआ।
फ्रांस एवं प्रशा के बीच सेडान का युद्ध आपका 15 जुलाई 1870 ईस्वी को हुआ था। नेपोलियन द्वितीय ने प्रशा के आगे 1 सितंबर 1870 को आत्मसमर्पण किया। बिस्मार्क ने जर्मनी के सम्राट विलियम प्रथम का राज्याभिषेक वर्साय की राजमहल में किया था। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम आपका रॉबर्ट ओवेन ने किया था। समाजवाद का शब्द का प्रयोग सब सर्वप्रथम रॉबर्ट ओवेन ने किया था। यह वेल्स का रहने वाला था। कहाँ का? वेल्स का। न्याय के आर्थिक आयाम पर समाजवादियों द्वारा जोर दिया गया। आदर्शवादी समाज का प्रवक्ता रॉबर्ट ओवेन को माना जाता है। फ्रांसीसी साम्राज्य साम्यवाद का जनक सेंट साइमन को माना जाता है। फैबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने किया था। लंदन में फेबियन सोसाइटी की स्थापना आपकी अठारह सौ चौरासी में हुई। कब हुई? अठारह सौ चौरासी में। आपसे एक क्वेश्चन, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? आपको बताना है। हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं। क्या बताना है? कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? नीचे कमेंट में बॉक्स में लिखिए इसका आंसर। आगे बात करते हैं 1917 में, 1917 ईस्वी में हुई रूसी क्रांति का तत्कालिक कारण प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय थी। 17 नवंबर 1917 ईस्वी को बोल्शेविक क्रांति का नेता कौन था? लेनिन। लेनिन लेनिन ने चेका का नाम चेका नामक संगठन बनाया था। रूस के जार शासक अलेक्जेंडर द्वितीय की हत्या बम विस्फोट में हुई थी। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा जार निकोलस द्वितीय ने दिया था। किसने? जार निकोलस द्वितीय ने। रूस में सबसे अधिक जनसंख्या स्लाव लोगों की थी। अन्ना कैरेनिना, अन्ना कैरेनिना के लेखक थे लियो टॉल्स्टॉय। रूसी साम्यवाद का जनक प्लेखानोव को माना जाता है। सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना 1903 में रूस में हुई थी। यह दो गुटों में विभाजित था, बोल्शेविक और मैन मेंशेविक।
जो बोल्शेविक का अर्थ था बहुसंख्यक और मेंशेविक का अर्थ था अल्पसंख्यक। 16 अप्रैल 1917 को लेनिन ने रूस में क्रांतिकारी योजना प्रकाशित की, जो अप्रैल थीसिस के नाम से जानी जाती है। फिर आता है 1921 में लेनिन ने रूस में नई आर्थिक नीति लागू की थी। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को माना जाता है। आधुनिक रूस का निर्माता किसे माना जाता है? स्टालिन को। मदर क्या है? मदर की रचना मैक्स, मैक्सिम गोर्की ने की थी। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लेनिन का नारा था युद्ध का अंत करो। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लेनिन का नारा क्या था? युद्ध का अंत करो। लेनिन की मृत्यु 1924 ईस्वी में हो गई। राइटर्स ऑफ मैन का लेखक कौन था? Thomas Paine. England में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सूती कपड़ा उद्योग से हुई थी। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति ने संक्रमण के चरमोत्कर्ष को पूंजीवाद से समाजवाद की ओर निरूपित किया। इंग्लैंड का पहला प्रधानमंत्री कौन था? Robert Walpole. Robert Walpole. आगे बात करते हैं। इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज प्रथम और जॉर्ज द्वितीय अंग्रेज नहीं जानते थे, अंग्रेजी नहीं जानते थे। इंग्लैंड के जो सम्राट जॉर्ज प्रथम थे और जॉर्ज द्वितीय थे, अंग्रेज नहीं जान, अंग्रेजी नहीं जानते थे, इसलिए सम्राट कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता नहीं करता था। सर रॉबर्ट वालपोल एक मंत्री थे। वे ही औद्योगिक क्रांति के दौरान निम्न आविष्कार हुए। पहले इस पॉइंट को पूरा कर लीजिए। सर रॉबर्ट वालपोल एक मंत्री थे। वे ही 20 वर्षों यानी कि 1721 से 1742 तक अध्यक्षता करते रहे, क्योंकि उन्होंने कुछ लैटिन आती थी और वे राजा से बात कर सकते थे। यूनाइटेड किंगडम संवैधानिक राजतंत्र का एक उत्तम उदाहरण है। या औद्योगिक क्रांति के दौरान कुछ आविष्कार हुए, उन्हें भी देख लेते हैं। ये आविष्कार हैं, ये इनके आविष्कारक हैं, ये जिस सन में हुए वो समय है। तेज चलने वाला शटल, इसके आविष्कारक थे जॉन। ये आपका आविष्कार हुआ 1733 में। स्पिनिंग जेनी, इसके जो आविष्कारक थे वो थे जेम्स हारग्रीव्स 1765 में। स्पिनिंग जेनी पानी की शक्ति से चलित, इसके आविष्कारक थे रिचर्ड आर्कराइट, ये हुआ आपका 1767 में। स्पिनिंग म्यूल, इसके आविष्कारक थे कॉम्पटन, ये हुआ आपका 1776 में। सेफ्टी लैंप हम्फ्री, हम्फ्री डेवी इसके आविष्कारक थे, 1814 में, 1815 में इसका आविष्कार हुआ।
सबसे पहले स्कॉटलैंड के मैकेडम नामक व्यक्तियों ने पक्की सड़कें बनाने की विधि निकाली थी। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में बैंडले नामक इंजीनियर ने मैनचेस्टर से वर्सले तक नहर बनाई। अठारह सौ चौदह अठारह सौ चौदह ईस्वी में जॉर्ज स्टीफेंसन ने रेल द्वारा खानों से बंदरगाह तक कोयला ले जाने के लिए भाप इंजन का प्रयोग किया। औद्योगिक क्रांति की दौड़ में जर्मनी इंग्लैंड का प्रतिद्वंदी था। सन यात सेन सन यात सेन ने 1921 में को ओमित ओमिनतांग पार्टी की स्थापना की थी। इस पार्टी के पुनर्गठन के लिए उन्होंने माइकल माइकल बोरोदिन को आमंत्रित किया था। डॉक्टर सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। जिस तरह हमारे राष्ट्रपिता कौन? महात्मा गांधी को कहा जाता है, उसी तरह डॉक्टर सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु 1925 ईस्वी में हो गई थी। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु के बाद चियांग काई शेक ने 1926 में कुओमिन्तांग पार्टी का नेतृत्व संभाला था। 1927 फिर आता है आपका 1927 कुओमिन्तांग पार्टी ने से साम्यवादी लोग अलग हुए। माओ जे डांग चीन के साम्यवादी आंदोलन का नेता था। चीन में गृह युद्ध आपका 1928 में हुआ। चीन में गृह युद्ध कब हुआ शुरू? 1928 में। 1925 ईस्वी में हुनान के विशाल किसान आंदोलन का नेतृत्व माओ त्से तुंग ने किया था। माओ त्से तुंग का जन्म अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुनान में हुआ था। चियांग काई शेक ने केंद्रीय सरकार की सत्ता नानकिंग में संभाली। चियांग काई शेक ने अपनी सरकार की स्थापना फार्मोसा में की। साम्यवादियों का दमन करने के लिए चियांग काई शेक ने ब्लू शर्ट आतंकवादी दल का गठन किया। माओ त्से तुंग के नेतृत्व में 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को जनवादी गणराज्य की स्थापना चीन में की गई। चीनी साम्राज्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष माओ त्से तुंग था। चीनी जनवादी गणराज्य का प्रथम प्रधानमंत्री चाऊ एल चाऊ एन लाई था।
चीन के जनवादी गणराज्य की राजधानी हुनान थी। खुले द्वार की नीति चीन में अपनाई गई थी। चीन के द्वार खोलने का श्रेय ब्रिटेन को दिया जाता है। चीन के द्वार खोलने का श्रेय किसे जाता है? ब्रिटेन को। आगे चलते हैं। खुले द्वार की नीति का प्रतिपादक कौन था? जॉन हे। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? 1921 में। अठारह में एक अमेरिकी नाविक पेरी ने बल प्रयोग कर जापान का द्वार अमेरिकी व्यापार के लिए खोला था। जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत मुत्सुहितो ने की थी। किसने? मुत्सुहितो। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में जापान में सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई। अठारह सौ नवासी में जापान में एक नया संविधान लागू किया गया, जिसमें कार्यपालिका के प्रधान के रूप में सम्राट को एक विशेष स्थिति प्रदान की गई। उसे मंत्रियों की नियुक्ति का अधिकार दिया गया, मंत्रियों को उसी के प्रति जिम्मेदार बनाया गया। संविधान में एक संसद की व्यवस्था की गई जापान में, इसे क्या कहते हैं? डाइट। पूछ लेता है कि जापान की संसद को क्या कहते हैं, तो आपको याद रखना है डाइट। 1905 में जापान ने रूस को हराया था। 1905 में जापान ने रूस को हराया था। जापान रूस युद्ध की समाप्ति 5 सितंबर 1905 को पोर्ट्समाउथ की संधि के द्वारा हुई थी। जापान ने 1931 में अपनी साम्राज्यवादी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए मंचूरिया पर आक्रमण किया। 20 मार्च 1933 को जापान ने राष्ट्रसंघ की सदस्यता त्याग दी। पीत आतंक से जापान को संबोधित किया जाता है। पीत आतंक से किसे संबोधित किया जाता है? जापान को। द्वितीय विश्व युद्ध आपका उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस ईस्वी में चला। जापान ने धुरी राष्ट्रों यानी कि जर्मनी, इटली, जापान के साथ दिया था। जर्मनी इटली का साथ दिया था धुरी राष्ट्रों का। द्वितीय विश्व युद्ध में 10 सितंबर 1945 को जापान ने आत्मसमर्पण किया था, क्योंकि इसी समय आपके हिरोशिमा नागासाकी पर अणुबम गिराए जाने के कारण जापान ने द्वितीय विश्व युद्ध में आत्मसमर्पण किया था। द्वितीय विश्व युद्ध के अपराधियों पर मुकदमा चलाए जाने के लिए न्यूरेमबर्ग नामक स्थान को चुना गया था। आगे चलते हैं।
कार्रवाई लगभग एक साल तक जारी रही, जिसमें बारह आरोपियों को मृत्युदंड दिया गया था। द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण था। द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण। म्यूनिख पैक्ट सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस अड़तीस में संपन्न हुआ। म्यूनिख पैक्ट कब हुआ आपका संपन्न? सितंबर 1938 को। जर्मनी ने वारसाई की संधि का उल्लंघन 1935 में किया था। 28 जून 1919 को वर्साई की संधि द्वारा जर्मनी पर विजयी राष्ट्रों की ओर से कठोर शर्तें लाद दी गई थीं। अपने देश को घोर अपमान के कारण जर्मनी की जनता वर्साई की संधि स्वीकृति ना दे सकी और उससे इस संधि का हर स्तर पर विरोध करना शुरू किया गया। स्पेन में गृह युद्ध, स्पेन में गृह युद्ध आपका 1936 में शुरू हुआ। संयुक्त रूप से इटली एवं जर्मनी का पहला शिकार स्पेन में हुआ, स्पेन हुआ। जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की एक योजना को ऑपरेशन बारबोसा कहा गया। 23 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी रूस आक्रमण समझौते पर हस्ताक्षर हुए। जर्मनी ने रूस पर समझौता उल्लंघन का आरोप लगाकर उस पर जून 1941 में आक्रमण कर दिया। जर्मनी की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में 10 जून 1940 ईस्वी को इटली ने प्रवेश किया। जर्मनी की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में आपका 10 जून 1940 को इटली ने प्रवेश किया। अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश 8 सितंबर 1941 को हुआ। अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध में कब प्रवेश लिया? 8 सितंबर 1941 को। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल था और अमेरिका का राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट था। इंग्लैंड की शानदार अलगाववादी की नीति का विचारक सैलिसबरी था। वर्साई को, वर्साई की संधि को आरोपित संधि के नाम से भी जाना जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय रूस को दिया जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाले अंतिम देश जापान था। अमेरिका ने हिरोशिमा पर फैटमैन और नागासाकी पर लिटिल बॉय नामक एटम बम जो 100 मेगावाट का था को गिराया था।
अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना है। शीत युद्ध अमेरिका तथा रूस के बीच चलता रहा था। इसके विपरीत Jawaharlal Nehru, Gamal Abdul Nasser, Marshal Tito ने गुट निरपेक्ष अमेरिका तथा रूस से अलग आंदोलन को आरंभ किया था। वियतनाम के स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व हो ची मिन्ह ने किया था। हो ची मिन्ह ने वियत मिन्ह नाम से अपनी स्वतंत्र सरकार का गठन कर लिया और अपने को फ्रांसीसी आधिपत्य से पूर्ण रूपेण मुक्त कर दिया। तो ये था आपका एक बड़ा सा चैप्टर, विश्व इतिहास की कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। ठीक है, एक लास्ट क्लास बची है हमारी विश्व इतिहास की महत्वपूर्ण तिथियां। इसे देखने के बाद हमारा विश्व का संविधान, सॉरी विश्व का इतिहास कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे भारतीय कला एवं संस्कृति के बारे में।